इतिहास के पन्नों में अक्सर पुरुषों की वीर्था, युद्ध और शासन की कहानियां दर्ज हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, हमारे इतिहास में कुछ ऐसी महिलाएं भी थी, जिन्होंने अपने साहस, बुद्धिमत्ता और संगर्ष से इतिहास की दिशाही बदल दी। ये वो कहानियां हैं जो शायद किताबों में कम जगह पाती हैं, पर इनका महत्व उतना ही बड़ा है। आईए, जानते हैं कुछ ऐसी ही महिलाओं के बारे में जिन्होंने इतिहास में अपनी अमिट छाप छोड़ी। रजिय सुल्तान, भारत की पहली और एक मात्र महिला सुल्तान, एक ऐसी शासक जिन्होंने पुरुष प्रधान समाज में अपने अद्वितीय नेत्रित्व से अपनी जगह बनाई। उनका शासनकाल न केवल समाज सुधार के लिए जाना जाता है, बलकि उन्होंने महिलाओं की शिक्षा और अधिकारों को भी बढ़ावा दिया। अहिल्याबाई होलकर, मराठा सामराज्य की एक नाईका, जिन्होंने अपने न्याय प्रिय शासन और समाज सुधार कारियों से राज्य को समर्ध बनाया। उन्होंने अपने जीवन को जनता की सेवा में समर्पित किया और कई मंदिरों, धर्मशालाओं और पानी की टंकियों का निर्माण कराया। बेगम हजरत महल, 1857 की क्रांती की एक मजबूत नेता, जिन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ लड़ाई-लड़ी और अवद की रियासत को बचाने के लिए अपना जीवन नियोचावर कर दिया। उनका साहस और बलिदान हमें आज भी प्रेरित करता है। सावित्री बाई फुले, भारत की पहली महिला शिक्षिका, एक ऐसी महिला जिन्होंने दलित और स्त्रियों की शिक्षा का बीड़ा उठाया और समाज में जागरूकता फैलाई, उनकी पहल ने हजारों महिलाओं के जीवन में शिक्षा की रोशनी पहुँचाई। ताराबाई, मराठा सामराज्य की रक्षक, उन्होंने औरंगजेब के खिलाफ मराठा सेना का नेतरित्व किया और अपने राज्य की रक्षा के लिए वीर्ता से लड़ाई की, उनका संगर्ष मराठा इतिहास का एक गौरवपूर्ण अध्याय है। दुर्गावती राणी, गोंडवाना की वह बहादुर राणी, जिन्होंने मुगलों से अपने राज्य की रक्षा के लिए आखिरी सांस तक युद्ध लड़ा, उनका साहस और निष्ठा, उनकी अमर कहानी बन गई। ये महिलाएं सिर्फ नाम नहीं हैं, ये इतिहास का वो हिस्सा हैं जो हमें बताता है कि संघर्ष और बलिदान में कोई भेदभाव नहीं होता। उन्होंने हमें दिखाया कि शक्ती, साहस और निष्ठा के बल पर कुछ भी संभव है।